हेलो एवरीवन, मैं Arvind Genuine Classes में आपका स्वागत करता हूं। राजस्थान प्रदेश में रीट शिक्षक भर्ती परीक्षा जुड़ी हुई काफ़ी बड़ी अपडेट सामने आ रही है, जिस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो पैसेंस बनाकर वीडियो को एंड तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया जो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सभी को पता है राजस्थान प्रदेश के अंदर पिछले काफ़ी समय से रीट भर्ती परीक्षा को लेकर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है हंगामा मचा हुआ है पूरे प्रदेश के अंदर। जब ये एग्जाम कंडक्ट हुई उससे पहले भी जो है विद्यार्थियों की मांग थी कि एग्जाम कराई जाए। जब ये बहुत बड़ी भर्ती कराई गई, रीट का यहाँ पर जो है आयोजन हुआ और काफ़ी ज़्यादा संख्या में विद्यार्थियों ने भाग लिया। उसके बाद में आयोजन होने के बाद में फिर रिजल्ट के लिए बोला गया कि रिजल्ट इसका दिया जाए दोनों लेवल का, लेवल फर्स्ट का भी लेवल सेकंड का भी। फिर इसका रिजल्ट जारी हुआ और रिजल्ट जारी होने के बाद में विरोध पर विरोध यहाँ पर जताया गया। आप सभी को पता है इसमें बहुत सारे कारण रहे। अगर हम लेवल फर्स्ट की बात करें तो इसमें भी विद्यार्थी जो बीएसटीसी वाले विद्यार्थी थे उनके लिए अलग से जो है यहाँ पर नियम लागू हुआ। फिर कहा गया कि लेवल फर्स्ट में ओनली जो बीएसटीसी विद्यार्थी हैं, जो डीएड विद्यार्थी हैं, वही यहाँ पर रहेंगे, बीएड वालों को अलाउ नहीं किया जाएगा। उसके बाद में लेवल सेकंड में काफ़ी सारे पेपर्स आउट हुए, काफ़ी जगह सेंटर पर जो है पेपर आउट पाए गए और लगातार यहाँ पर जो है बेरोजगारों ने विरोध किया, विद्यार्थियों ने विरोध किया कि भाई ये वापस से भर्ती होनी चाहिए, एग्जाम कैंसिल होनी चाहिए। और फाइनली आज जो है यहाँ पर कैबिनेट की बैठक हुई, मीटिंग हुई, जिसमें मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने फाइनल यहाँ पर फैसला सुना दिया है कि इस भर्ती को, जो रीट भर्ती है, इसको रद्द किया जाता है, जो लेवल सेकंड है इसको रद्द किया जाता है। यानी जो क्लास सिक्स से एट तक की यहाँ पर जो होती है, जो REET level 2 होती है, उसको रद्द कर दिया गया है। अब वापस से इसकी एग्जाम होगी। जी हाँ, REET level 2 को यहाँ पर बिल्कुल एक तरह से रद्द कर दिया गया है। जो एग्जाम हुई थी अब उन विद्यार्थियों की वापस से एग्जाम होगी। वहीं हम बात करें रीट लेवल फर्स्ट की, यानी पहली से पांचवीं तक की बात करें तो ये यथावत रहेगी, ये प्रक्रिया जो है यथावत रहेगी, उनका रिजल्ट आ चुका है और उनकी जो बाकी की प्रक्रिया है वो चलती रहेगी। लेकिन यहाँ पर REET level 2 की बात करें उसको रद्द कर दिया है और ये अब तक की सबसे बड़ी अपडेट यहाँ पर सामने आ रही है। यहाँ पर और एक और खुशखबरी है सभी विद्यार्थियों के लिए कि भाई अब जो नए सिरे से यहाँ पर एग्जाम होगी आपकी रीट, जो एक बार बोल रखा है कि REET 2022 के अंदर मई महीने के अंदर आपकी एग्जाम होगी, तो जो नई भर्ती होने वाली है रीट की उसमें लगभग लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड को मिलाकर बासठ हजार पदों पर यहाँ पर भर्ती की जाएगी। क्योंकि ये भर्ती जो पुरानी भर्ती थी वो रद्द हो चुकी है, तो अब नए सिरे से भर्ती होगी और बासठ हजार पदों पर यह भर्ती की जाएगी। तो यहाँ पर अब जाके जो इसका सॉल्यूशन निकल के आया है। सभी विद्यार्थी काफी परेशान थे, जिनके अच्छे नंबर आ रहे थे, जिनके नहीं भी आ रहे थे, सभी सोच रहे थे पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा। तो फाइनली एक जो है सॉल्यूशन निकल के सामने आया है और आज जो है मुख्यमंत्री ने बता दिया है कि ये भर्ती रद्द कर दी जाती है लेवल 2 की और लेवल फर्स्ट की जो यथावत रहेगी। इसके अलावा बासठ हजार नए पदों पर यहां पर भर्ती होगी। साथ ही यहां पर जो है राजस्थान सरकार का स्टेटमेंट सामने आया है कि विद्यार्थी निश्चिंत रहे, विद्यार्थियों के साथ में सरकार है और आगे भी खड़ी रहेगी, जो भी उनके साथ गलत होगा ऐसा नहीं होने देगा। और फाइनली जो है ये अपडेट आ चुकी है और आपकी जो एग्जाम है वो रद्द हो गई है। तो इस प्रकार की और अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।